सबके जीवन में कोई न कोई गुरु जरूर होना चाहिए। अब आपके पास गुरु ढूंढने कहाँ जाओगे? टाइम तो है ही नहीं। टॉफी ढूंढने जाने का टाइम नहीं है, घूमने का टाइम नहीं है, खेलने का टाइम नहीं है। इच्छा हो तो घर वाले टाइम नहीं देते, टाइम पे घर से बाहर जाओ, टाइम पे आओ। तो मैं आपको एक गुरु बताता हूं, बहुत इजी है। सबसे सही गुरु आपकी मम्मी। ताली बजाइए, सबसे पहली गुरु। कहीं मत जाइए, कोई गुरु ढूंढने की जरूरत नहीं इस उम्र में। आपकी मदर, आपकी मम्मी। अब आप में से माँ तो कोई बोलता ही नहीं होगा, तो मम्मी ही माँ है और माँ ही गुरु है, ठीक है। अब एक और गुरु की जरूरत पड़ेगी। भाई मम्मी तो घर में काम आएगी, हमेशा आपके साथ नहीं रहेंगी। जब आप एग्जाम देने जाएंगे आपको जाना है, जब आप खेलने जाएंगे, जब आप कंपटीशन में उतरेंगे तो एक और गुरु की जरूरत पड़ेगी, और वो गुरु हैं hanuman जी महाराज। hanuman जी को गुरु बनाइए, दूसरे गुरु। जोरदार ताली बजाइए hanuman जी के नाम पर। चलिए थोड़ी देर बाद समझेंगे hanuman जी गुरु कैसे बनते हैं। आज आप यहां से आए तो खाली नहीं जाना है। भाई मम्मी तो आपके पास है ही, पर मैं आपको hanuman जी के रूप में गुरु दे दूंगा। फिर।